Hello and welcome you all, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। यूएस एक ऐसा देश है जो न्यूक्लियर वेपन यूज करने के बाद भी अपने एक्शन को वो जस्टिफाई कर सकता है और शायद हर उस चीज़ को सही कह सकता है जिस चीज़ से यूएस को फ़ायदा होता है। रिसेंटली यूएस के एक एम्बेसडर हैं जिनका नाम एरिक गारसेटी है, उन्होंने CAA के ऊपर कमेंट किया, जिसके रिप्लाई में डॉक्टर jaishankar सर ने यूएस को आईना दिखाया। अब ये मैं पर्सनली मान सकता हूं कि कुछ लोगों को CAA के ऊपर आपत्ति हो सकता है, उनके कुछ सवाल हो सकते हैं। तो मैं बता दूं कि भारत एक डेमोक्रेटिक कंट्री है जहां पे फ्रीडम ऑफ स्पीच एक्सप्रेशन को प्रमोट किया जाता है। भारत में सुप्रीम कोर्ट है जहां पे कोर्ट जाया जा सकता है और इस चीज़ के ऊपर बहस किया जा सकता है। लेकिन अगर हम अपने इंटरनल मैटर में अगर हम यूएसए को इंक्लूड करते हैं तो ये भारत का फॉरेन पॉलिसी और हमारे इंटेग्रिटी के लिए अच्छी बात नहीं होगी। आज हम जानेंगे इस वीडियो में कि आखिर में डॉक्टर jaishankar सर ने और क्या कहा। मगर आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन या सुझाव है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। CAA के पीछे का जो बेसिक आइडिया है वो ये है कि पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान में जितने जो मिनॉरिटी कम्युनिटीज़ के लोग होते हैं उनको सरकार भारत में नागरिकता देंगे। जैसे कि मैंने बताया कि CAA के ऊपर कुछ लोगों के अपने कंसर्न्स हो सकते हैं जिसके लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया खुला हुआ है और भारत का जो स्ट्रक्चर है वो एक डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर है जहां पे हम फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन स्पीच को हम प्रमोट करते हैं। लेकिन अगर कोई देश खास करके यूएस अगर भारत के इंटरनल मैटर में अगर वो घुसता है और अगर वो कंसर्न रेस करता है किसी भी चीज को लेके तो वो हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छी बात नहीं है। अगर किसी को सच में citizenship amendment act को समझना है तो उसके पास एक बेसिक आइडिया होना चाहिए भारत के मॉडर्न इंडिया हिस्ट्री के बारे में, खास करके Partition के आसपास के दौर का। अब जहां पे भी ब्रिटिशर्स ने रूल किया है वहां पे कहीं ना कहीं वो लोग जानबूझ के जो बॉर्डर डिस्प्यूट है उसको छोड़ के आ गए हैं। बेस्ट मैं दो examples कोट करूंगा आप लोगों के सामने। सबसे पहला तो भारत और चाइना के बीच में जो बॉर्डर डिस्प्यूट है इसका बहुत बड़ा जो कंट्रीब्यूशन है वो ऑफ कोर्स ब्रिटिशर्स को जाता है। और दूसरा अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच में भी जो बॉर्डर डिस्प्यूट चलते हैं उसके पीछे का भी जो क्रेडिट है वो ब्रिटिशर्स को ही जाता है। तो ऑल ऑफ सडन ये मुंह उठा के कह देना कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो citizenship amendment act को इंट्रोड्यूस किया है ये गलत है और यूएस उसको मॉनिटर कर रहा है, ये कहीं से भी एक्सेप्टेबल नहीं है भारत के लिए। अब इसमें कहीं से कोई दो राय नहीं है कि ऑलमोस्ट पूरा दुनिया जो है वो वेस्टर्न मीडिया को ही सुनते हैं या उनको ही कंज्यूम करते हैं और मोर और लेस वो वही मानते हैं जो यूएस दुनिया को सोचता है मनाने के लिए। अगर आप रिसेंट अगर आप एग्जाम्पल लेते हैं रशिया यूक्रेन वॉर का, तो अगर ये वॉर अभी भी चल रहा है और अगर जो कॉमन सिविलियंस है अगर वो मारे जा रहे हैं तो इसके पीछे का भी जो बहुत बड़ा रोल है वो यूएस का है। या इसके पहले अगर आप देख लें जैसे कि यूएस ने अफगानिस्तान को इन्वेड किया या उसके पहले इराक को इन्वेड किया। मैं एक बात आप लोगों को बताना चाहता हूं कि आज के डेट में चाइना का अगर राइज हुआ है तो उसके पीछे भी यूएस का बहुत बड़ा रोल है। चाइना उन सभी देशों के साथ अपने नज़दीकी को बढ़ाया है जिन देशों के साथ यूएस के खराब रिलेशन है। यूएस इराक में इन्वेड करता है, ऑलमोस्ट 10 साल वहां पे रहता है, उस देश का जो पूरा स्ट्रक्चर है उसको खराब कर देता है और आज चाइना का बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट है मिडिल ईस्टर्न रीजन में। तो अगर यूएस ये कहता है कि चाइना राइज कर रहा है या चाइना एक डोमिनेटिंग फोर्स बन रहा है, ऑफ कोर्स वो बन रहा है, लेकिन हमें यहाँ पे चीज़ों को बहुत ही न्यूट्रल तरीके से समझना है और जानना है कि उसके पीछे का वजह क्या था। या अभी जिस तरीके से इसराइल और हमास के बीच में जंग चल रहा है, इसके पीछे भी यूएस का एक बहुत ही बड़ा रोल था। अब कुछ लोगों को भारत में ये लगता है ना कि इसराइल और भारत एक बहुत ही अच्छे दोस्त हैं। ऑफ कोर्स दोनों देशों के बीच में जो रिलेशन है वो अच्छे हैं। अगर आप भारत और इसराइल का अगर आप बायलैटरल ट्रेड देखते हैं 2002 2022 का डेटा से, तो लगभग लगभग कुछ साढ़े पाँच मिलियन का हम लोगों ने ट्रेड किया था बायलैटरल। और वहीं पे अगर आप चाइना का देखते हैं तो वो कुछ लगभग लगभग साढ़े पंद्रह मिलियन का है, कह लें कि तीन गुना है हमसे। तो दो देशों के बीच में रिलेशंस तभी अच्छे होते हैं जब उन दोनों देशों के बीच में व्यापार बढ़ चढ़कर होता है। अगर हम इसराइल से कोई टेक्नोलॉजी हम लेते हैं तो उस चीज़ पे हमें बहुत खुश नहीं होना चाहिए कि इसराइल ने हमें टेक्नोलॉजी दिया। हमें हर वक्त ये फोकस करना चाहिए या करना पड़ेगा कि जितने भी जो टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट हो वो अधिक से अधिक भारत में हो। हालांकि कोई भी देश सौ परसेंट सेल्फ सफिशिएंट नहीं हो सकता है, लेकिन फिर भी हम जितना हो सके उतना तो हम एटलीस्ट कोशिश कर सकते हैं। अब यूएस गवर्नमेंट खुद के देश में जिस तरीके से उनके देश में गन कल्चर बढ़ा है या जिस तरीके से एक व्यक्ति किसी मॉल में जाता है, किसी यू किसी स्कूल में जाता है और वहां पे बेकसूर लोगों को मार देता है, यूएस अपने इंटरनल इश्यूज को वो नहीं देखता है और वो दूसरे देशों को कहता है कि रिलीजियस फ्रीडम और इक्वालिटी होना चाहिए डेमोक्रेसी में। मोर और लेस सरकार जिसकी भी रही हो, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अपने डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर या वैल्यूज को ठीक से ही प्रिजर्व किया है और ऑलमोस्ट सभी रिलीजन के लोगों को भारत में अपने रिलीजन को प्रैक्टिस करने का अधिकार है। सो, इसी कॉन्फ्रेंस में डॉक्टर jaishankar सर कुछ एग्जाम्पल्स कोट करते हैं जिसमें कि जैक्सन वैनिक अमेंडमेंट है या स्पेक्टर अमेंडमेंट है, फास्ट ट्रैकिंग ऑफ हंगेरियन है। अगर मैं इन सब में सिर्फ अगर मैं इसको अगर मैं कोट करता हूं जैक्सन वैनिक अमेंडमेंट को, तो इसे 1974 में इंट्रोड्यूस किया गया था। तो इसमें क्या था, हालांकि ये अपने आप में एक बहुत बड़ा एक्ट है जिसको कि मैं चाहूंगा कि आप लोग खुद से भी पढ़ें। इसमें बेसिकली क्या था कि 1967 में जब इजराइल और अरबिक कंट्रीज के बीच में जब सिक्स डे वॉर होता है तो उसके बाद क्या होता है कि एंटी जुइश जो इमोशंस होता है वो काफी बढ़ जाता है।
तो अगर आपको किसी भी देश को अगर बर्बाद करना है तो अगर आप उसके इकोनॉमी को अगर आप तोड़ देंगे या उसके अगर आप इकोनॉमी को रिस्ट्रिक्ट कर देंगे तो वो देश ऑटोमेटिकली बिखर जाएगा। ऐसा ही कुछ यूएस ने भी किया था 1974 में, जहां पे उसने उन सब देशों को टारगेट किया था जहां पे वो देश ज्यूइश को अपने देश के अंदर आने के लिए नहीं दे रहे थे। तो इससे भी आप देख सकते हैं किस तरीके से यूएस की गवर्नमेंट बढ़ चढ़ के नियम कानून बनाते हैं जहां पे कि वो सपोर्ट कर रहे थे ज्यूइश को और उन सब देशों के खिलाफ वो जा रहे थे जो देश ज्यूइश को अपने देश में नहीं बुला रहे थे या उनका एंट्री को रेस्ट्रिक्ट कर दिया गया था। जैसा कि मैंने बताया ये बहुत बड़ा आर्टिकल है, तो इसको अच्छे से और समझने के लिए आपको खुद से भी पढ़ना पड़ेगा। और ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान में जो रिलीजियस माइनॉरिटी के लोग हैं उनके ऊपर जो प्रोसिक्यूशन होता है यूएस को इसके बारे में नहीं पता है। ऑफ कोर्स यूएस को इसके बारे में पता है, लेकिन फिर भी यूएस खामोश बैठा रहता है। और पाकिस्तान आज अगर बैंकरप्ट देश है तो उसके पीछे भी यूएस का एक बहुत बड़ा रोल है। और आज बहुत हद तक यूएस भारत के क्लोज आ रहा है, लेकिन उसके पीछे का वजह चाइना भी है, क्योंकि चाइना एक ग्लोबल सुपर पावर बन के उभरा है जो कि सीधे यूएस को वो चैलेंज कर रहा है। क्योंकि अब यूएस पाकिस्तान पे ट्रस्ट नहीं कर सकता, इसलिए उसे कोई ऐसा पार्टनर चाहिए जिसपे कि वो ट्रस्ट कर सकता है। तो वो कहीं ना कहीं भारत के अलावा एशियन कॉन्टिनेंट में कोई और उसे दिखता नहीं है। तो इन अ वे हम ये कह सकते हैं कि ठीक है, सरकार की अगर किसी पॉलिसी से अगर हम खुश नहीं हैं तो हम उसके खिलाफ आवाज़ उठा सकते हैं, उसके खिलाफ हम कोर्ट जा सकते हैं। लेकिन ये सोचना कि किसी दूसरे देश को अपने इंटरनल मैटर में इंक्लूड करना, ये बहुत ही एक डेंजरस एक्ट हो सकता है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.